Hello investors, welcome to Insiderpedia. तो दोस्तों, जैसा कि आपको लास्ट वीक न्यूज़ आई थी कि Tanla Platforms अपने जो है शेयर्स बाय बैक कर रही है, तो आज बोर्ड मीटिंग हुई और कंपनी ने रेगुलेटरी फाइलिंग में सारी डिटेल्स दी हुई हैं और मैं आपको सारी चीज़ें वो दिखूँगा, बताऊंगा कि क्या-क्या Buyback है, कितना Buyback है, कंपनी कब तक Buyback Plan कर रही है, किस प्राइस पे Buyback Plan कर रही है। और चूँकि आप लोगों को एज ए जस्ट Disclaimer दे रहा हूँ कि मैं इस करंटली Tanla Platforms में इन्वेस्टेड हूँ, तो क्या मैं इस Buyback में पार्टिसिपेट कर रहा हूँ, तो इसको भी मैं एंड में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए बात करते हैं कि ये जो Buyback Plan आया है, अभी करंट टाइम में कंपनी जो है 170 करोड़ रुपए का Buyback कर रही है और इन टर्म्स ऑफ अगर टोटल नंबर ऑफ शेयर्स की बात करें तो वो तकरीबन 1200 रुपये का एक शेयर जो Buyback करेगी। अगर कंपनी का share price अभी करंट टाइम में देखें तो आठ सौ छत्तीस रुपये आज की डेट में है। आज भी अपर सर्किट लग गया पाँच परसेंट का। तो जो मार्केट से लोग इसलिए बाई कर रहे हैं ताकि जो है उसको आठ सौ छत्तीस रुपये का बाई करके उसको बारह सौ रुपये का बेच सकें, ऐसा कुछ लोग करते हैं Buyback के टाइम में। और यहाँ पे देख सकते हैं कि टोटल जो शेयर्स कंपनी बाई कर रही है, जिसकी क्वांटिटी है चौदह लाख सोलह हज़ार छः सौ छाछठ इक्विटी शेयर्स ये कंपनी पूरा Buyback कर रही है। और टोटल कंपनी की जो आउटस्टैंडिंग शेयर है उसका तकरीबन 1.04% है। तो ये कंपनी काफ़ी अच्छा काम कर रही है in terms of Buyback और शेयर होल्डर को जो रिवार्ड देना होता है in terms of cash. Company कह रही है कि ये जो डिविडेंड पे आउट है, यानी जो भी हम साल में कमाई करेंगे उसका थर्टी परसेंट तो ऑलरेडी इस जो है लेटेस्ट एजीएम में उन्होंने कहा कि थर्टी परसेंट जो है डिविडेंड पे करेंगे, उसके साथ साथ ये रेगुलर Buyback भी कर रही है। तो काफ़ी अच्छा है ये। ऐसा इसलिए हो पाता है कि पॉसिबल हो पाता है जब कंपनी के पास सरप्लस कैश हो। तो ये ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करिए जो कैश काउ हो, जो बहुत ज़्यादा कैश जनरेट करती हो, तो इस तरह से आपको डिविडेंड भी ज़्यादा मिल सकता है, उस कंपनी में Buyback भी मिलता रहता है। तो चलिए कुछ और चीज़ें देख सकते हैं। कुछ लोगों का क्वेश्चन ये था कि जो ये टेंडर ऑफर है, तो कंपनी का टेंडर ऑफर क्या है और Buyback कैसे करेगी। तो चलिए मैं बताता हूँ कि जैसे एक एज ए लर्निंग पर्पज़ ये देखिए कि Buyback जो है दो तरीके से किया जाता है, एक ओपन मार्केट रूट है और एक टेंडर रूट है। ओपन मार्केट जिस तरह से हम रेगुलर बेसिस पे बाय और सेल करते हैं स्टॉक एक्सचेंजेस से, उसी तरह अगर कंपनी भी जाए और बाय और करे ओपन मार्केट से, एक टाइम पीरियड डिसाइड हो जाता है कि अगले एक महीने तक कंपनी बाई करेगी, तो जिस भी प्राइस पे उनको मिलता रहता है शेयर वो Buyback कर लेते हैं। और टेंडर रूट में जिस तरह से आईपीओ आता है कि हम इस प्राइस पे अपने शेयर को सेल करना चाहते हैं, उसी तरह जो Buyback आता है तो टेंडर रूट में वो क्लियरली बताते हैं कि इतने प्राइस पे हम शेयर को Buyback करना चाहते हैं और जो लोग इंटरेस्टेड है उसको अप्लाई कर सकते हैं।
तो आप जिस भी ब्रोकर से, जैसे अगर आप लोगों की अगर रिक्वेस्ट होगी जो लोग बाई बैक में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो इसको कैसे अप्लाई करना है, तो उसके लिए मैं एक वीडियो बना दूंगा कि अगर आप ज़ीरोधा या फिर कोई और प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हैं, चूँकि मैं ज़ीरोधा में करंट टाइम में जो है इन्वेस्टमेंट करता हूं, तो ज़ीरोधा में कैसे बाई बैक के लिए अप्लाई कर किया जाता है। अभी चूँकि बाई बैक का अभी आया नहीं है, तो जिस ज, ज, जब भी बाई बैक खुलेगा तो मैं उसको अपडेट कर दूंगा कि आप इसको बाई बैक के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो अब जो है जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ की जो है काफ़ी लोग का क्वेश्चन ये है कि क्या मैं इसमें बाई बैक में पार्टिसिपेट कर रहा हूँ। तो चूँकि मैं बता दूं कि इसको मैंने काफ़ी जो है लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये इंडस्ट्री ओवरऑल काफ़ी ग्रोइंग इंडस्ट्री है। तो करंट टाइम में मैं इसमें बाई बैक में पार्टिसिपेट नहीं करूँगा। इवन तो यहाँ से जो है आठ सौ चौंतीस रुपये से बढ़ करके मुझे वो शेयर बारह सौ रुपये का मैं उनको बाई बैक में जो है बेच सकता हूँ, बट मैं इसको बेचना नहीं हूँ क्योंकि मैं इसको अभी काफ़ी लंबा टारगेट लेकर के चलता हूँ। और अगर जानना है कि ये मेरा क्या एक्सपेक्टेशन है और इसके अलावा कौन-कौन सी कंपनी में इन्वेस्टेड हूँ, तो आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो insiderpedia.in। इसका जो है डिस्क्रिप्शन में इसका जो है लिंक दिया हुआ है और यहाँ पे मेरी एक सर्विस है जिसमें मैं अपना पोर्टफोलियो शेयर करता हूँ, तो इसको भी आप ऑप्ट कर सकते हैं, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे सारी डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी। तो फिर मिलेंगे इन्वेस्टर्स, तब तक के लिए take care, have a good day and thank you.